आपने HDMI ARC और इसके फायदों के बारे में हमारे पिछले वीडियोज को देखा होगा HDMI ARC ने Home Theater Setup और Connection प्रेक्रिया को बेहद सरल बना दिया है जिन्हें नहीं पता उन्हें बता दे HDMI ARC का मतलब है Audio Return Channel जब आपको एक साधारन या स्मार्ट TV से आए Audio को अपने Home Theater स्पीकर में रूट करने की आवश्यक्ता होती है तो यह उसकी Connectivity को सरल बनाता है साथी आप सिर्फ एक केबल के जरीए अपने TV से अपने Sound Bar या Sound System पर High Quality Audio का आनंद ले सकते हैं यह आपको कई सारी केबलों को सिस्टम से जोडने की परिशानी से बचाता है आप इसके बारे में अधिक जानने के लिए हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं जिसकी लिंक हमने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी हुई है बेशक HDMI ARC बहुत बढ़िया है लेकिन फिर भी इसकी कुछ सीमाए है यह ARC की सभी विशिष्टाओं के साथ साथ और भी बहुत कुछ प्रदान करता है AV और Home Theater Technology में EARC एक बहुत बड़ा कदम है और यह निश्चत रूप से आपके घर के TV आडियो को मैनेज करना और भी सरल बनाएगा EARC आपको यह सभी चीज़ें प्रदान करता है EARC आपके TV को सतत हाई क्वालिटी Dolby Atmos साउंड उत्पन करने की शमता देगा और यहां तक की यह दोश्रहित Dolby Atmos साउंड को भी पास थ्रू करने की अनुमती देगा दीके जरीए Full Resolution Audio Signals जिनमें Dolby Atmos और DTS-X जैसे 3D Surround Sound Format शामिल है आपके TV और Audio Systems के दर्मियान आसानी से ट्रांसफर किये जा सकते हैं और यह तब भी संभव है जब Signal Over The Air प्रसारन, Internal Streaming App या Blu-ray Player या Game Console से सिधे EARC Enabled TV में आते हैं दूसरा, TV याने Output और Receiver याने Input के बीच Output Bandwidth ERC सिस्टम में जहां पर एक MBPS मिलता था वह बढ़कर EARC में 38 MBPS होगा यह विशेश रूप से Gaming, Streaming और Live Sports को देखने के अनुभव में काफी सुधार करेगा तीसरा, EARC Specifications Lip Sync सुधार को ज़रूरी बनाते हैं जिसका मतलब है कि Picture और Audio पूरे वीडियो या Audio Signal के प्रसारण के दौरान सही Sync में होंगे भले ही श्रिंखला में कितने भी उपकरण क्यों न हो चोथा, EARC अब अन्य उपकरणों को खोजने और पेरिंग करने के लिए HDMI CEC नियंत्रेत प्रोटोकॉल पर निर्भर नहीं रहेगा इसका अपना एक Dedicated Data Channel है जो Connected उपकरणों को Audio Format Support Information आदान प्रदान करने की अनुमती देता है सिस्टम खुद ही एक जरूरी Format का चैन और उपियोग करेगा इसका मतलब HDMI EARC ना सिर्फ केबल की अव्यवस्था को कम करेगा बलकि नए और बहुत आवश्यक फीचर भी लेकर आएगा सभी टेकनोलोजीज की तरह Home Theater का भविश और इसके Planning की घोशना इसके Standard बनने से काफी पहले की जाती है यह जब भी होगा तो आप उस पर सभी लेटिस्ट घबरे पाने के लिए UberPad पर भरोसा कर सकते हैं दरसल UberPad पे हमारे पास पहले से ही HDMI EARC सपोर्ट करने वाले कुछ AV Receiver है उन्हें भी ज़रूर चेक आउट करें, लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है यदि आप इस वीडियो को पसंद करते हैं तो लाइक के बटन को हिट करना ना भूले और हमारे चैनल को सब्स्राइब करें थाइंक्स फूर वाचेंग